हेलो नमस्कार, मेरा नाम है ऋतुब्रत। तो अभी मैं ऑल न्यू Hyundai i20 के स्पोर्ट्स वेरिएंट के अंदर बैठा हुआ हूँ। सबसे पहले On Road Price की बात करें, अगर आप Petrol मैनुअल की बात करें एट लाख नाइन्टी मतलब नाइन लाख ये जो है ऑन रोड कॉस्ट करता है। एज ए कंज्यूमर डिटेल में बात करेंगे कि इस वेरिएंट के अंदर आपको जो है क्या क्या चीज़ें कंपनी ऑफर करता है, स्पेस कैसा है, आज के दिन वर्थ होगा कि नहीं खरीदना। बाकी पीछे से जो व्यू है कुछ ऐसा मिलता है। यार i20 दिखता बड़ा प्रीमियम है, यही पे ना दिल पिघल सा जाता है। तो ये चीज़ अक्सर मैं आपको कहता हूँ, तो कुछ ऐसा लुक रहने वाला है। स्पेशल thanks है मैं कहूँगा Meghna Hyundai Bongaigaon को ये वीडियो में शूट करने देने के लिए। इनका फोन नंबर, कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। कोई भी Hyundai car के लिए लोन ईएमआई या फिर बुकिंग के लिए आप इन्हें कॉल कर सकते हो, नीचे आपको नंबर मिल जाएगा। सबसे पहले अगर आप डिज़ाइन वाइज बात करें तो फ्रंट से भैया इससे प्रीमियम कार इस सेगमेंट में शायद ही कोई होगा, अगर है तो कमेंट में बताइएगा। ऑलराउंडर है भैया। सबसे पहले हेडलाइट की बात करें, नॉर्मल हेलोजन सेटअप जो है इस वेरिएंट के अंदर आपको कंपनी ऑफर करता है। इंडिकेटर यहाँ पे रहने वाला है और ये जो शेप है ना बोल्ड, बहुत खूबसूरत लगता है। डीआरएल जो है वो इस वेरिएंट में स्पोर्ट्स में बेसिकली ऐसा स्क्वायर रहता है। अगर आप टॉप मॉडल देखोगे तो वहाँ पे यहाँ पे रहता है। तो जी हाँ, बट हाँ मिलता ज़रूर है। फॉग लाइट जो है प्रोजेक्टर सेटअप के साथ दिया जाता है। पियानो ब्लैक यूनिट काफ़ी अच्छा लग रहा है। ऊपर से ये वाइट है ना और खूबसूरत लगता है। और यहाँ से अगर आप देखते हो ना बोनट, तो ये भी ये वाला शेप काफ़ी अच्छा निकल के आता है। अच्छा, उसी के साथ यहाँ पे अगर आप देखते हो पियानो ब्लैक में यहाँ पे ग्रिल है और अच्छा खासा यहाँ पे स्पेस है एयर इंटेक के लिए, तो अच्छा रहने वाला है। बम्पर देखते हो डुअल टोन के अंदर है और ये जो शेप है ना अच्छा लगता है। ग्राउंड क्लियरेंस आपको जो है कंपनी 170 एम एम का अच्छा खासा ऑफर करता है, तो टच होने का भी जो टेंशन है वो नहीं रहने वाला। और साइड से अगर आप व्यू चेक करते हैं क्या दिखता है। कट्स अगर आप देखते हैं ना यहाँ पे, तो सबसे पहले यहाँ पे अगर आप व्हील्स देखते हैं तो स्टील व्हील ये रहने वाला है। काफ़ी लोगों को मैं पहले भी बता चुका हूँ, एलॉय ये लगता है नहीं, ये आप देख सकते हो ये जो steel wheel basically wheel cover के साथ रहने वाला है। फ्रंट में आपको डिस्क दिया जाता है, इसलिए A B C B D वो सारा चीज़ें देखने में मिलता है, तो ब्रेकिंग में कोई दिक्कत आपको नहीं आएगा। उसी के साथ बड़ा साइज़ का क्योंकि टायर है तो दिक्कत नहीं है। वन नाइन्टी फाइव सेक्शन के साथ फिफ्टी फाइव are sixteen ये जो है टायर रहने वाला है और मतलब सिक्सटीन इंचेस का व्हील्स है, तो अगर आप टॉप मॉडल में एलॉय लगवाना चाहते हो तो कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं होगा। बॉडी कलर के अंदर डोर हैंडल यहाँ पे रहने वाला है और जो शेप है यहाँ पे आप देख सकते हो एक बार, कुछ ऐसा यहाँ पे जो है शेप रहने वाला है। पीछे से भी जो लाइट का कनेक्टिंग है काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे जो है क्रोम यहाँ पे रहने वाला है कनेक्टिंग के साथ। एलईडी लाइट यहाँ पे दिया जाता है। यहाँ पे आपको i20 का जो बैजिंग है वो है स्पोर्ट्स वेरिएंट का बैजिंग है। पीछे कैमरे के साथ जो पार्किंग सेंसर है वो आपको देखने मिलता है। स्टॉप ब्रेक लाइट है। रूफ देखते हैं, शार्क फिन एंटीना डिफॉगर आपको यहाँ पे दिया जाता है। बूट को एक बार यहाँ पे खोलते हैं तो कुछ ऐसा वाइडर सा बूट है, तो बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगा। अच्छा खासा बूट स्पेस बेसिकली दिया जाता है। बाकी नीचे भी स्पेयर टायर और टूल किट आपको देखने में मिल जाता है। पोस्टल ट्रे है, यहाँ पे क्लोज करते हैं और डुअल टोन के अंदर बम्पर है, तो अच्छा डेफिनेटली लगता है। अब मेनली चलते हैं इंटीरियर में, क्योंकि भैया Hyundai का कार है, इंटीरियर की बात ना करें तो कैसे चलेगा। कुछ ऐसा यहाँ पे इंटीरियर रहने वाला है। स्टीयरिंग देखते हैं, फ्लैट मस्त लगता है, मतलब ऐसे राउंड शेप के अंदर। आ, बाकी यहाँ पे ड्राइवर साइड डोर देखते हैं, ऑल ब्लैक के अंदर है। चारों पावर विंडो का कंट्रोल हो गया। वार भी हम आप जो है ऐसे फोल्ड अनफोल्ड एंड एडजस्ट कर सकते हैं और बहुत अच्छा लगता है ये जो हैंडल का फिनिशिंग है। ग्रैब हैंडल यहाँ पे रहने वाला है। बॉटल डोर यहाँ पे आपको देखने में मिलता है। बाकी नीचे भी ड्राइवर सीट जो है वो हाइट आप एडजस्ट कर सकते हैं और यहाँ पे आपका जो कंट्रोल है वो रहने वाला है। अंदर चलता है आहा, क्या फील है। आई हाइट में मैंने फ़ोन को पकड़ के रखा है। विजिबिलिटी आप देख सकते हो, बहुत ही वाइडर सा जो डैशबोर्ड है वो रहने वाला है। स्टीयरिंग आप यहाँ पे डेफिनेटली एडजस्ट कर सकते हैं। और अगर आप यहाँ पे देखते हैं तो यहाँ पे आपके पास जो ऑडियो रिलेटेड कंट्रोल बटन है वो रहने वाला है, वॉल्यूम और वो सारा चीज़ें कंट्रोल कर सकते हैं। और यहाँ पे आपके पास MID control and cruise control देखने में मिलता है। क्लोजली बताऊँ तो डिजिटल एमआईडी आपको पता है सेगमेंट का सबसे बेस्ट, एक्चुअली अंडर टेन लाख की बात करें इससे बेहतर एमआईडी आपको नहीं मिलता। एवरेज शो करता है। यहाँ पे आपको टायर प्रेशर मॉनिटरिंग रहने वाला है और यहाँ से आप सारा जो कंट्रोल है वो कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा लगता है एमआईडी। उसी के साथ अगर आप डैशबोर्ड देखते हैं, क्वालिटी क्या देता है भैया Hyundai, मजा आ जाता है। बाकी कनेक्टिंग से एसी वेंट है तो अच्छा लगता है देखने में। टच स्क्रीन की बात करें, एंड्रॉइड एप्पल का ऑब्वियसली सपोर्ट करता है। इतना स्मूथ ये यूनिट है ना, मजा आ जाता है। बाकी यहाँ पे कैमरा भी है, अगर आप चलते टाइम डेफिनेटली ऑन करते हैं तो वहाँ पे आपको मज़ा आने वाला है। बाकी हाँ, बहुत रिस्पॉन्सिव है, स्पीकर क्वालिटी बहुत बेहतरीन है, तो कोई कंप्लेन आप यहाँ पे नहीं कर सकते। एंड कनेक्टिंग यूनिट है तो अच्छा लगता है। बाकी सेंटर में भी हैजर्ड लाइट यहाँ पे रहने वाला है। आ, बाकी यहाँ पे चले आते हैं तो ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिलता है। आप देख सकते हो, काफ़ी लोग पहले भी आप लोग बोल रहे थे कि इस मोड्स पे नहीं है, बट यहाँ पे आप गाड़ी देख सकते हो। आज ही मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ तो ऑब्वियसली अगर आपको चाहिए तो आज कॉल करके ये वाला ले सकते हैं। बाकी नीचे चले आते हैं, यूएसबी आपको यहाँ पे देखने में मिल जाएगा चार्जिंग के लिए, और ट्वेल्व वोल्ट पावर सॉकेट जो है वो आपको मिलता है, क्योंकि फास्ट चार्जिंग सॉकेट यहाँ पे डेफिनेटली नहीं है, इस बजट में होना चाहिए था। बाकी नीचे चले आते हैं, यहाँ पे आप फोन रख सकते हैं, और वायरलेस चार्जिंग पैड जो है इस वेरिएंट में नहीं है। बाकी जो गियर है वो आपको ब्लैक कलर के साथ ही है, फाइव प्लस रिवर्स गियर है आप पे जो आपको देखने में मिलता है। बहुत ही स्मूथ सा ना ये यूनिट रहने वाला है। अगर यहाँ पे हम लोग रिवर्स लगवाते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो कैमरा का क्वालिटी सही है, एडेप्टिव गाइडलाइन जो है वो आपको यहाँ पे देखने में मिलता है, तो कोई दिक्कत वहाँ पे नहीं होगा। यहाँ पे चले आते हैं तो आपको यहाँ पे मिरर जो है वो देखने में मिलता है, ड्राइवर साइड में टिकट होल्डर है, और यहाँ पे आपको जो सनग्लास होल्डर है वो देखने में मिल जाता है। क्लोज करते हैं और यहाँ पे आपके पास दो कप होल्डर जो है वो देखने में मिल जाएगा। आर्मरेस्ट जो है वो आपको यहाँ पे रहने वाला है इस ब्रांड के अंदर भी, और ये लेदर यूनिट है। बाकी नीचे भी अच्छा खासा स्पेस है तो चीज़ें आप रख सकते हैं। सीट्स की बात करें ना, बड़ा कंफर्टेबल सा सीट है, बहुत वाइडर सीट है ना i20 आपको ऑफर करता है, कुशनिंग भी अच्छा है, तो सामने तो अच्छा कंफर्ट है। मैंने ड्राइवर सीट को मेरे अकॉर्डिंग एडजस्ट करा हुआ है, मेरा हाइट फाइव इंच है, तो पीछे एक बार यहाँ पे देखते हैं कि कैसा क्या स्पेस आपको देखने में मिलता है। आ, सबसे पहले पीछे चलते हैं तो जो व्यू है यहाँ पे वो आप एक बार चेकआउट कर सकते हैं। फिक्स एडजस्ट इस ब्रांड में है और काफ़ी ना अच्छा खासा स्पेस है। इस ब्रांड में आपको आर्मरेस्ट जो है देखने में नहीं मिलता, इसी वेरिएंट है देखेंगे हम लोग। काफ़ी वाइडर केबिन है ब्लैक होने के बाद भी, और स्पोर्टिया लगता है। ड्राइवर साइड मतलब पीछे अगर डोर देखते हैं तो पावर विंडो का ये हो गया आपका कंट्रोल, यहाँ से डोर आप ऑपरेट कर सकते हो। ग्रैब हैंडल हो गया, नीचे आपका स्पेस है तो आप बॉटल यहाँ पे रख सकते हैं। अंदर चलते हैं और यहाँ पे अगर आप व्यू देखते हैं ना, बड़ा एरी सा केबिन का आपका फील आएगा डेफिनेटली। ये प्लस है Hyundai i20 के अंदर।
और यहाँ पे भी एसी वेंट है, यहाँ पे फ़ोन रख सकते हो, यहाँ पे फास्ट चार्जिंग सॉकेट रहने वाला है। मेरे पास इतना लेग रूम है, लिटरली फाइव एट मेरा हाइट है, इसी हिसाब से मैंने जो है सीट को एडजस्ट करा हुआ था। तो ये प्लस आपका i20 के अंदर मिलता है। स्पेशियस कैबिन है, तीन लोग हम लोग कंफर्टेबली बैठ सकते हैं। हाँ, यहाँ पे एक एडजस्टेबल हेडरेस्ट होना चाहिए था इस बजट के अंदर नाइन लाख के अकॉर्डिंग मैं बताऊँ तो, बट हाँ अंडर थाई सपोर्ट अच्छा है तो कंफर्ट आपको बहुत सही मिलता है। इंजन की यहाँ पे बात करें तो Petrol के अंदर 1.5 मैनुअल आपको यहाँ पे ऑफर करता है, ऑटोमेटिक में CVT सिर्फ इस ब्रांड में यही ऑफर करता है। तो एक स्मूथ ट्रांसमिशन आपको ऑफर करा जाता है। माइलेज की बात करें Petrol मैनुअल आपको 18 प्लस का यहाँ पे कंपनी क्लेम करता है। डेफिनेटली आप यहाँ पे जा सकते हैं। बहुत एक बेहतरीन कार है, एक बार टेस्ट ड्राइव लीजिए। कोई भी कंफ्यूजन है आप हमें कमेंट में या फिर Insta डीएम कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। जो बाय गाइस।